में आएगा।
अच्छा तो
और एक भी था।
क्वेश्चन क्या है तुम्हारा? फर्स्ट वाले में क्या है? एक्स स्क्वायर
और उन्होंने पूछा दोनों की डिस्ट्रीब्यूशन क्या सेम है? हाँ, इसका आंसर हाँ होगा क्योंकि दोनों इंडिपेंडेंट नॉर्मल का ही मल्टीप्लिकेशन है।
एक उसी क्वेश्चन का कंटिन्यूएशन है, दूसरा क्वेश्चन है ये।
हाँ, उसी क्वेश्चन का कंटिन्यूएशन में मतलब अब बोला है you and we are are क्या इंडिपेंडेंट है?
अच्छा। U M U and
You are U and V are the independent.
तो यू भी क्या है, यू क्या है तुम्हारा, वी क्या है, पहले ये बताओ, यू क्या है और वी क्या है?
एक लिया हुआ है x square minus y square.
अच्छा हाँ।
और एक लिया हुआ है टू एक्स वाई।
अच्छा, तो क्वेश्चन है क्या ये दोनों इंडिपेंडेंट है? ओके,
पहला क्वेश्चन था दोनों क्या दोनों का डिस्ट्रीब्यूशन क्या सेम होगा?
लेकिन आंसर एक्स वाई क्या डिस्ट्रीब्यूशन क्या लिया?
तो आईआईडी नॉर्मल जीरो वन।
अच्छा नॉर्मल जीरो वन, ओके ठीक है। तो एक्स वाई जो है I I D normal zero one है, तो आपसे पूछ रहा है कि क्या ये इंडिपेंडेंट होगा? तो क्वेश्चन है ये नहीं, आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं। एक बार मैंने एमजीएफ निकाले थे, एमजीएफ निकाल के देख लो, तो
आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है।
एमजीएफ निकाल के देखना पड़ेगा, दोनों का एमजीएफ सेम आएगा तो पता चलेगा। मतलब ये नॉर्मल, ये नॉर्मल तो नहीं आएगा, नॉर्मल आता है, नॉर्मल नहीं आएगा ये।
देखिए सर मतलब नॉर्मल नहीं है सर, मैं ऐसे देखिए कि x x square minus y square को ब्रेक कीजिए ना।
हाँ
X minus y into x plus y.
अच्छा वैसे कह रहे हो तुम, तो x minus y into x plus y, हाँ
दोनों अ, दोनों नॉर्मल जीरो टू का मल्टीप्लिकेशन है।
अच्छा अच्छा वैसे सोच रहे हो तुम कि मान लो इसको कुछ मान लो, हाँ टी वन टी टू ले लो, ठीक है, हम्म
तो दोनों नॉर्मल जीरो टू का दोनों इंडिपेंडेंट नॉर्मल जीरो टू का मल्टीप्लिकेशन है।
हाँ हाँ
और उधर भी अ, एक में रूट टू एक में रूट टू दे दीजिए ना।
ठीक है। तो यहाँ पे तुम कह रहे हो रूट टू एक्स और रूट टू वाई, यही ना,
हाँ,
ठीक है, हम्म
तो ये भी दोनों इंडिपेंडेंट नॉर्मल जीरो टू का मल्टीप्लिकेशन है।
हाँ ये नॉर्मल जीरो टू है, ये भी नॉर्मल जीरो टू है, प्रोडक्ट है, हाँ ठीक है, तो तुम सही कह रहे हो, आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड तो हो गया। हम्म
अब अब क्वेश्चन है ये दोनों के you and we क्या और क्या मतलब इंडिपेंडेंट हो गए?
हाँ इंडिपेंडेंट कैसे चेक करते हैं हम लोग? तो इंडिपेंडेंट के लिए कुछ क्राइटेरिया है।
वो तो सर मार्जिनल वाले से तो मतलब नहीं होगा सर, बहुत गंदा तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन आएगा।
हाँ एमजीएफ निकाल लो ना, एमजीएफ कैसे निकालोगे? क्वेश्चन ये है, इंडिपेंडेंट के लिए तो मुझे चेक करना होगा, ज्वाइंट का हेल्प तो लेना ही पड़ेगा इंडिपेंडेंट के लिए, या कोई थ्योरम लगा दें हम, है ना, दूसरा तरीका है कोई थ्योरम लगा ले। तो थ्योरम जो तुम लगा रहे थे इसको तुम ऐसा लिख सकते हो, x minus y whole square minus x, x plus y whole square minus x minus y whole square, ऐसा लिख सकते हैं।
हाँ।
ओके, अब देखो यहाँ से जो है तुम्हारे पास X plus Y X minus Y, ये है यहाँ पे, क्या बोल सकते हो तुम? अगर हम कोवेरियंस निकाल ले दोनों का, चलो तो कोवेरियंस अगर नॉन जीरो आ गया तो, तो गारंटी हो जाएगा कि इंडिपेंडेंट नहीं है, है ना। अगर हम कोवेरियंस निकालते हैं यू भी का तो, और अगर वो जीरो नहीं आया तो ये तो श्योर है कि U and V are dependent.
और sir U N V R मतलब यू एन वी आर तो नॉर्मल नहीं है ना।
हाँ, तो कोवेरियंस में हम तो जा सकते हैं ना उसके थ्रू। अच्छा, कोवेरियंस के लिए हमें किसका हेल्प लेना पड़ेगा? बट प्रोबेबिलिटी तो निकाला जा सकता है। एक्स वाई इंडिपेंडेंट है ना, एक्स वाई तो आई I D है,
हाँ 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 हाँ।
तो ट्राई करके देखना पड़ेगा, एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। एक्स स्क्वायर का स्क्वायर वन है, वाई स्क्वायर का स्क्वायर वन है, तो यहाँ से हाँ, तो इसमें
कोवेरियंस तो सर जीरो आएंगे। यू एंड वी का कोवेरियंस मैंने निकाला था, जीरो आया।
तो फिर तो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन ये नॉर्मल तो होगा नहीं कि कुछ कह पाएंगे, कुछ तो तब कह पाते जब नॉर्मल होता।
हाँ हाँ, इसीलिए मतलब कोवेरियंस तो ऐसे ही दिख रहा है जीरो होगा, क्योंकि कोवेरियंस लेंगे आप x square minus Y square comma.
हाँ हाँ, प्रोडक्ट, हाँ, तो वो तो आ जाएगा ई ऑफ, हाँ उसको है ना।
नहीं मतलब ई ई भी नहीं लेना पड़ेगा, मतलब कोवेरियंस लीजिए ना, कोवेरियंस ऑफ एक्स स्क्वायर।
अच्छा, तुम ऐसे अलग अलग करके कर रहे हो, वो ठीक है, कैसे भी कर लो। तुम ये कर रहे हो कि covariance between x square minus y square comma two x y, ये करके कर रहे हो, और इसको सेपरेट कर लिया, x square two x y, y square two x y, चूंकि एक्स वाई आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो जीरो आ जाएगा, है ना।
हाँ हाँ हाँ, सेपरेट। हाँ हाँ हाँ।
इंटरचेंजेबल भी, हाँ वो बात बराबर ही है, ठीक है। तो ये जीरो आ जाएगा, तो यहाँ से हम कुछ कह नहीं पाएंगे। अगर नॉन जीरो आता तो गारंटी होता कि इंडिपेंडेंट नहीं है। तो अभी के लिए आ, दूसरा तरीका लगाना पड़ेगा, तो उसके लिए तुम्हें ज्वाइंट पे जाना पड़ेगा। ज्वाइंट जाने के लिए एक काम करो ना, एक्स वाई इंडिपेंडेंट है तो x comma y bivariate क्या है, बाईवेरिएट नॉर्मल है with parameter,
Zero zero one one zero.
हाँ, और यहाँ से x plus y x minus y bivariate normal है जीरो जीरो टू टू जीरो, है ना, यहाँ तक तो ठीक है।
Zero.
अब एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का हम प्रोडक्ट ले रखे ना, x plus y x minus y, तो प्रोडक्ट में यहाँ तक तो इसका तो ठीक है, इसका ऐसा तुमको टर्म में तो ज़रूर लिख दिया हमने, है ना। अभी के लिए इसका नाम अगर यू भी रख दे, जैसे तुम ट्राई कर रहे थे, तो उसके लिए मेरे पास अच्छा यू भी तो मैंने कुछ और ले रखा है तो इसको कुछ और लो, इसको यू वी के बजाय इसको तुम समथिंग ले लो, T one comma T two, ये है। तो टी वन टी टू जो है, तो अब तुम्हारे पास ये चैलेंज है कि T one T two bivariate normal है, तो यू है T one into T two and V है T one square minus T two square, यही है T one square minus T two square. Now the question is are they independent? तो इंडिपेंडेंट के लिए क्या करोगे, टी वन टी टू तो बाईवेरिएट है, है ना। तुम कह रहे हो जैकोबियन वाला मेथड बहुत डिफिकल्ट होगा ये ना,
जैकोबियन बहुत टफ है।
लेकिन यहाँ से यूवी का तो निकल जाएगा ना। यहाँ से अगर मुझे ये दोनों पता है तो यूवी का तो ज्वाइंट निकाल ही सकता हूँ। अच्छा यहाँ से तो हम यूवी का निकाल पाएंगे ज्वाइंट ना,
इस तरह से यूवी का जॉइंट किस तरह से है?
यहाँ नहीं वही जैकोबियन से ही, लेकिन वहाँ पे एक्स वाई के बजाय अब हम T one T two use करेंगे, एक्स वाई के बजाय हम ये यूज़ करेंगे, विल यूज़ दिस.
हाँ, ठीक है।
तो इसको यूज़ करके देखते हैं, तो T one T two use करेंगे, और टी वन टी टू अगर यूज़ करोगे तो वही है। अब F of T one comma T two जो भी है टी वन टी टू आएगा, या एक्स यू भी में लिख लो। तो अभी के लिए
ठीक।
ठीक, तो लिखो T one T two T one T two में जैकोबियन कितना आएगा, जैकोबियन के साथ निकाल ही पाओगे। तो यहाँ से तो अब सिंपल है ना, अगर ये product of function of u आ गया and product of function of v मिला, मतलब ये फंक्शन अगर दो फंक्शन का प्रोडक्ट आ गया तो हो जाएगा इंडिपेंडेंट।
और भी और भी प्रॉब्लम नहीं है सर, मतलब दोनों तो माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट है।
हाँ यहाँ पे जैसे टी वन तो हाँ T one real number, T two real number, तो डिफरेंस कोई भी रियल नंबर आ सकता है, प्रोडक्ट कोई भी रियल नंबर आ सकता है। हाँ बाकी तो दिक्कत है नहीं। अब बाकी इसमें अगर तुम्हें देखना है रिलेशन क्या हो सकता है, तो वैसे तो T one T two real number है, तो प्रोडक्ट हाँ
one one मतलब वन वन है, वन वन फंक्शन है।
वन वन फंक्शन है, तो इन्वर्स निकाल के देखते हैं क्या आता है। इन्वर्स क्या आएगा, यहाँ से तुम अगर निकालोगे तो टी वन की वैल्यू जैसे है यू अपॉन टी टू, और यहाँ मैं रख दूँ टी वन की value u square upon T two square minus T two square, यही है। सो
मतलब नहीं होगा ना, मतलब एक्स वाई का आकार किस तरह आता है उस तरह से सोच रहा था।
हम्म, हम्म, मतलब ये कह रहे हो कि कितने जैकोबियन टर्म आएगा, यही पूछना चाह रहे हो ना। जैसे अगर वन वन फंक्शन जैसे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर वाला चीज़ था कि u square x square y square u भी लिया था तो चार अलग अलग टर्म आए थे, तो चार जैकोबियन यूज़ किया था ट्रांसफॉर्मेशन के लिए।
हाँ हाँ।
तो यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं टी टू की वैल्यू क्या आएगी। ये तो क्वाड्रेटिक बन रहा है, ऐसा लग रहा है टी टू दो वैल्यू आएगा, ऐसे तो पावर फोर का बन गया ये। लेकिन यहाँ से मुझे निकालना पड़ेगा टी टू की वैल्यू you we के टर्म में, क्योंकि अभी तो यू भी है ना टी वन टी टू के टर्म में। क्या हम टी वन टी टू निकाल सकते हैं यू वी के टर्म में?
सर देखिए मतलब T one and T two का कर्व किस तरह आएगा, T one T two equals to some constant का कर्व किस तरह आएगा?
देख, हाँ T one T two constant वो तो हाइपरबोला हो गया, और ये दोनों हाइपरबोला है, दोनों तो हाइपरबोला टाइप का ही है,
हाँ उस इसीलिए हाँ तो वन वन कैसे होगा?
क्योंकि एक हाइपरबोला तुम्हारा इस तरह का है टी वन टी टू में अगर बनाएँगे तो, है ना, और एक तुम्हारा इस तरह का होगा,
हाँ और एक बार नीचे, एक बार नीचे वाला थर्ड वन।
है ना, ऐसा कुछ। तो और हम किसके टर्म में लिख रहे हैं, टी वन टी टू का फंक्शन है, क्या क्या टी वन टी टू का वन वन फंक्शन है। तो यहाँ पे
सर जैकोबियन से इसलिए बोला सर, जैकोबियन से बहुत टफ आएगा।
तो दूसरा ऑप्शन तुम्हारा क्या बचता है, तुम ज्वाइंट, ज्वाइंट कैसे, जब बिना ज्वाइंट लिए हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं, कुछ तो करना पड़ेगा। या तो हम ज्वाइंट पीएमएफ निकाले या ज्वाइंट एमजीएफ निकाले।
कोई थ्योरम होगा क्योंकि सर जब पहले भी बोला था कि दो, दोनों का आइडेंटिकल डिस्ट्रीब्यूट मतलब डिस्ट्रीब्यूशन है, तब भी मैंने मतलब उसी तरह जॉइंट से सोचा पहले, पर फिर दिमाग में आया कि अच्छा ऐसे कर सकते हैं।
नहीं नहीं, हम्म, ये ट्राई करो। तो यहाँ से ई की पावर यू टी वन है ना प्लस वी टी टू, अब यू भी रख दो एक्स वाई के टर्म में, तो ई की पावर you अगर रख दोगे, यू तुम्हारा x square minus y square, v है टू एक्स वाई, तो x square minus y square T one और sorry T one and into E की power two x y T two है। तो यहाँ से अब क्या होगा, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, एक्स वाई में निकालने की कोशिश करते हैं। एक्स वाई सेपरेट तो होगा नहीं हालांकि, लेकिन यहाँ पे गिवन करके कंडीशनल लगा के कर पाओगे, कंडीशनल लगा दो। तो क्या मुझे टी वन टी टू का पता है, टी वन टी टू क्यों ना यूज़ कर लें, यू भी टी वन टी टू में क्या है तो वैसे कर लेते हैं टी वन टी टू के टर्म में, ये इतना वो करने के बजाय हम ये यूज़ कर लेते हैं। तो एम जी एफ टेक्निक शायद हेल्प करेगा। टी वन टी टू में लिख देता हूँ। सो यू भी का चाहिए ना, तो यू का टी वन टी टू का टर्म में क्या है, T one T two U है, है ना, इंटू टी वन और ई की पावर, बात तो वही है, वाला यू बस कॉम्प्लिकेट हो गया, ये वो आ गया। पहले वो डिफरेंस ऑफ क्वाड्रेटिक के प्रोडक्ट था, अब ये प्रोडक्ट वो हो गया है, तो सेम ही चीज़ ना, बात तो बराबर ही है, उससे करो या इससे करो, है तो सेम ही चीज़, क्योंकि <clears throat> आना वही है। तो क्योंकि ना मैं कह रहा हूँ देखो पहले क्या था, यहाँ स्क्वायर का डिफरेंस था, यहाँ प्रोडक्ट था, अब यहाँ प्रोडक्ट यहाँ स्क्वायर का डिफरेंस आ गया है, तो सेम ही चीज़, तो उससे कोई फ़ायदा तो हुआ नहीं ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा। तो यहाँ से आ गया T one minus T two square into T two. अब इसको तुम टी वन टी टू में अलग करो, कंडीशनल ले लो, तो एक टी वन पे कंडीशनल ले लो, फिर आ जाएगा, उससे कुछ आ जाएगा, मतलब ये कह रहा हूँ। तो यहाँ से क्या आ सकता है, अगर हम इसको लगा दें double expectation given T one, ठीक है, फिर वैसी है, तो टी वन को फिक्स रखना और बाकी टी टू के काम करो, तो क्या बनेगा, ई में टी टू में देखो क्या बनेगा, या वही एक्स वाई में कर दो, आसान रहेगा।
कैपिटल
एक्स वाई वही था, X square minus Y square two X Y. अब गिवन एक्स कर देंगे तो वाई के टर्म में एम जी एफ आएगा, तो कुछ बनना चाहिए ना इस तरह से।
क्वेश्चन में मतलब थोड़ा गड़बड़ लग रहा है मुझे, इतना बड़ा तो नहीं है, नहीं होना चाहिए।
नहीं गड़बड़ JAM लेवल का तो नहीं लग रहा, लेकिन कुछ तो हो, मतलब क्वेश्चन है तो सोल्यूशन होगा। हाँ हो सकता है क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ हो तो अलग बात है। तो क्वेश्चन तुम्हें कहाँ मिल गया?
मुझे एक ने भेजा है सर तो।
हाँ वैसे वो कुछ भी कुछ बना देते हैं, लेकिन ठीक है क्वेश्चन है तो सोल्यूशन आना चाहिए। अब मैंने इंडिपेंडेंस चेक करने का कोई डायरेक्ट थ्योरम तो समझ नहीं आया ना, चलो वो डिफरेंस ऑफ काई स्क्वायर है, ये प्रोडक्ट कुछ नहीं होगा, पता नहीं इंडिपेंडेंस कैसे दिखा पाएंगे, सोचना पड़ेगा
सर वो एन के लिए जो एम भेजा है सर देखिए सही है।
इसको, है ना। चेक करते हैं आगे, इसको अभी छोड़ो क्योंकि इसमें इतना आसान नहीं लग रहा, दे देखता हूँ एक मिनट। तो।
हाँ सर और एक बार।